अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि क्वाड शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है और याद रखिए, इससे आपके इस तरह का कोई भी टॉपिक चर्चा में रहता है तो उससे आपके प्रीलिम्स में कई तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं। और आप याद रखिए, लिखित परीक्षा में भी आपसे क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। देखिए, लिखित परीक्षा में आपका एक क्वेश्चन इस तरह का भी बन जाएगा कि जो क्वाड शिखर सम्मेलन है या फिर क्वाड जो भी संगठन है, इसका क्या महत्व है, चर्चा कीजिए। और आप देखिए, प्रीलिम्स में क्वेश्चंस पूछ लेगा कि इसमें कितने देश शामिल हैं, कौन सा देश इसमें शामिल नहीं है, तो इस तरह के क्वेश्चंस भी बन सकते हैं। और याद रखिए, स्टेट PCS में भी क्वेश्चंस बन सकते हैं और आपके सिविल सर्विस में भी क्वेश्चंस बन सकते हैं और वनडे एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चंस आपसे पूछा जा सकता है। तो इसके बारे में एक विस्तार से हम लोग बात कर लेते हैं और मुझे लगता है कि इसके इसे देखने के बाद आपका कोई भी क्वेश्चंस नहीं छूटेगा। ठीक है, आप सभी को मालूम होगा कि भारत, अमेरिका, japan और australia के शीर्ष नेताओं की क्वाड ग्रुप का पहला वर्चुअल शिखर सम्मेलन का आयोजन हाल ही में किया गया है। वर्चुअल शिखर कहने का मतलब है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ये आयोजन या सम्मेलन किया गया है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि अभी कोरोना महामारी के कारण एक देश से दूसरे देश यात्रा नहीं की जा पा रही है, आप समझ रहे हैं, इसलिए आजकल ऑनलाइन ही सभी summit हो रहे हैं। इस तरह के जो भी सम्मेलन होते हैं ऑनलाइन ही किए जा रहे हैं। तो भारत के बारे में देख लीजिए आप लोग, ये है हमारा प्यारा भारत एशिया में, और इसकी आप जानते हैं कि राजधानी दिल्ली हो गया। और आप सभी को ये भी मालूम होगा कि 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिली थी। और इसके अगर पड़ोसियों की बात करें अपने भारत की, तो श्रीलंका हो गया, बांग्लादेश हो गया, म्यांमार, भूटान, नेपाल, ऊपर चाइना है और ये पाकिस्तान, अफगानिस्तान है। इसमें दूसरा देश है आपका japan. तो देखेंगे आप लोग japan चलेंगे तो ये है आपका japan. इसकी राजधानी की बात करें तो आप देखेंगे इसकी क्या है, टोक्यो। ठीक है, और इसे आज़ादी मिली थी 3 मई 1947 को। यहाँ की अगर मुद्रा की पूछे आपसे कि करेंसी क्या है, तो याद रखिए आपको जापानी एन है और भारत की आपको मालूम ही होगा कि भारतीय रुपया है। इसमें तीसरा देश आपका शामिल है australia. australia कहाँ है? ये है australia. इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है australia की राजधानी है कैनबरा। ठीक है, और आपको देखने को मिलेगा कि इसकी मुद्रा की अगर करेंसी आपसे पूछे तो इसकी करेंसी है आपकी ऑस्ट्रेलियन डॉलर। देखिए ये है इसकी राजधानी। और अगर इसके आज़ादी की पूछे तो आपको बता देना है कि 1 जनवरी 1901 को आज़ादी मिली थी। और चौथा देश इसमें शामिल है आपका, आप देखेंगे अमेरिका। कहाँ है अमेरिका? संयुक्त राज्य अमेरिका। इसकी अगर राजधानी से आपकी पूछे तो आप सभी को मालूम होगा कि बॉक्स वॉशिंगटन डीसी है। और यहाँ की करेंसी की बात करें तो अमेरिकी डॉलर है। देखिए ये है वॉशिंगटन। ठीक है, और आप सभी को ये भी मालूम होगा कि अमेरिका को कब आज़ादी मिली थी? अमेरिका को मिली थी आपकी 4 जुलाई 1776 में, 4 जुलाई 1776। तो इसमें आप लोगों को याद रखना चाहिए कि इसमें चारों देश शामिल हैं, भारत, अमेरिका, japan, australia. इनका एक तरह से मिला के इन्हें जो आपका क्वाड ग्रुप बनाया गया है, ठीक है। इन चार देशों की सदस्यता वाले क्वाड समूह के नेताओं की बैठक में कोविड नाइन्टीन महामारी का मुकाबला करने तथा हिंद प्रशांत क्षेत्र में सुरक्षित सस्ते टीके निर्यात करने में भारत की निर्माण क्षमता बढ़ाने का मुद्दा अहम है। और याद रखिए, आप देखेंगे प्रशांत क्षेत्र की अगर बात करें तो आप देख रहे होंगे कि चाइना कहाँ है, ये आप देखते हैं दक्षिण चीन सागर में एक लाइन नाइन डैश लाइन खींच के बैठा हुआ है और कह रहा है कि ये हमारा पूरा हिस्सा है। तो यहाँ भी काफ़ी विवाद चल रहा है। तो आगे रोकने के लिए चाइना को इस तरह की हरकतें करने से रोकने के लिए इस तरह के समूह बनाने की बात की गई है, ठीक है। और इसमें आप देख सकते हैं कि शिखर सम्मेलन की बात करें, कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं आपके। भारतीय प्रधानमंत्री modi ने क्वाड के इस शिखर सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा है कि जलवायु परिवर्तन, वैक्सीन और उभरती प्रौद्योगिकियों जैसे क्षेत्रों को क्वाड के द्वारा सकारात्मक ढंग से कवर किया गया है और जिससे क्वाड वैश्विक कल्याण के लिए एक शक्ति बन गया है। साथ ही प्रधानमंत्री ने क्वाड नेताओं को स्थिर, धर्मनिरपेक्ष और समृद्ध इंडो पैसिफिक क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए प्रशंसा भी की है। australia के प्रधानमंत्री ने कहा है कि क्वाड 21वीं सदी में इंडो इंडो पैसिफिक दुनिया के भाग्य निर्यात को आकार देगा और क्वाड की यह साझेदारी स्थिरता, शांति और समृद्धि का प्रतीक भी माना जाएगा। वहीं संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति joe biden ने यह आश्वासन दिया है कि अमेरिका इंडो पैसिफिक क्षेत्र में स्थिरता बढ़ाने के लिए क्वाड नेताओं और क्षेत्र के अन्य सहयोगी देशों के साथ काम करने के लिए प्रतिबद्ध है। इसके साथ ही आप देखेंगे क्वाड नेताओं द्वारा भारत के लद्दाख क्षेत्र में चीन की मौजूद मौजूदगी का मुद्दा भी उठाया गया है और विदित हो कि हाल ही में भारत और चीन के बीच एलएसी पर सैनिकों के पीछे हटने को लेकर कूटनीतिक स्तर की 21वीं मीटिंग हुई है। आप देख रहे हैं कि एक बड़े लंबे समय से एक तरह से यहाँ विवाद चला आ रहा है। देखिए आप लोग देखेंगे लद्दाख यहाँ चला आ रहा है, ठीक है, उसी की बात की जा रही है। अगर इसके क्वाड की बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि कब आया। क्वाड का पूर्ण पूर्ण रूप क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग यानी कि चतुर्भुज सुरक्षा संवाद है। इसमें आपकी चार देश शामिल हैं, भारत हो गया, japan हो गया, australia हो गया, अमेरिका होगा। इन सभी देशों को मिलाकर एक ग्रुप बनाया गया है। इसका उद्देश्य क्या है आखिर? इस तरह का भी क्वेश्चन आपका प्रीलिम्स में पूछ लेगा कि इसका उद्देश्य आखिर किस उद्देश्य से बनाया गया। तो याद रखना चाहिए आपको कि एशिया प्रशांत क्षेत्र में शांति की स्थापना और शक्ति का संतुलन बनाए रखने के लिए एक तरह से इस ग्रुप का गठन किया गया है। और साल 2007 में एशिया प्रशांत महासागर में चीन के बढ़ते वर्चस्व को कम करने के लिए उद्देश्य से आपका क्वाड का गठन किया गया था। कब? सन 2007 में।
japan के तत्कालीन प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने क्वाड का प्रस्ताव रखा था, जिसे भारत, अमेरिका, australia ने समर्थन किया था। और प्रारंभ में देखेंगे आप लोग कि यह इंडो पैसिफिक स्तर पर काम कर रहा था ताकि समुद्री रास्तों से व्यापार आसान हो सके। और वर्तमान में अभी व्यापार के साथ साथ सैनिक बेस को मजबूती देने पर ज़्यादा ध्यान दे रहा है और ताकि शक्ति संतुलन बनाए रखा जा सके। क्वाड के तहत प्रशांत महासागर हो गया, अमेरिका, australia में फैले विशाल नेटवर्क को japan और भारत के साथ जोड़ने का प्रयास भी किया जा रहा है। तो इससे जो भी आपका क्वेश्चंस बनता है तो आप लोग मुझे लगता है कि इससे आराम से कवर कर लेंगे, ठीक है। और अधिकतर संगठनों के बारे में आप याद रखा करिएगा कि कौन-कौन देश शामिल है, उसमें भारत देश शामिल है या नहीं है, और उसका उद्देश्य आखिर किस उद्देश्य से उसका गठन किया गया, कब किस सन में उसका गठन किया गया है, ठीक है। यही बातें याद रखा करिएगा, इन्हीं से आपके क्वेश्चंस बन जाते हैं। वो याद रखिए, ये टॉपिक आपका सामान्य अध्ययन पेपर सेकंड, आप समझ रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, उससे जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो आपकी मुख्य परीक्षा के पॉइंट व्यू से भी महत्वपूर्ण हो जाता है। चलिए कवर हो जाएगा इतने में, मुझे लगता है आराम से आप लोग अगर क्वेश्चंस कोई पूछा जाए तो आराम से कवर कर सकते हैं।